हाई एवरिवान वेलकम तो जेके एक्जाम क्रैकर दिस इस तान्या यौर कंप्यूटर फेकल्टी स्टुडेंट सभी तक हम लोग पढ़ रहे हैं कंप्यूटर हार्डवेर और कंप्यूटर हार्डवेर में हम लोग कर चुके हैं हार्डवेर इंपूट डिवाइजेज, हार्डवेर अउपूट डिवाइजेज, राइट आई होप वहाँ तक आप लोगों को क्लेर हो गया होगा आप लोगों को यह प्रॉब्लम नहीं आया होगा अब हम hardware का next part start करने वाले है That is computer memory अब computer memory क्या है? देखो, human memory की बात करो अगर मैं हम अपनी memory की बात करें तो हमारी memory क्या है? हमारी life की various events, various happenings बहुत सारी यादे, बाते जो हमारी body में कहां पर store होती है? हमारी body में भी एक particular location है जहां पर हमारी सारी memories यह सब store होता है, कहां पर store होता है brain में कही ना कहीं store होता है है अब बात करो computer machine की अब machine में आप लोग जतना भी काम करते हो जो भी instructions, data, processing आप लोग computer को provide करते हो उसको भी वो सारा working store करने के लिए कुछ ना कुछ device तो चाहिए कोई ना कोई medium तो चाहिए करने के लिए use होते है वो है क्या तो computer memory के मैं बात करूँ तो जैसे कि आप लोग definition देख सकते हैं you can take a snapshot of this as well चाहिए, it refers to the devices that are used to store data and instructions on temporary or permanent basis for use in the computer वही जो मैंने बताया एक computer system में temporary basis पे या permanent basis पे जो भी data और instructions store करने के लिए में मेडियम चाहिए होता है वही क्या है हमारा storage medium या computer memory अब CPU में जब भी आप लोग कोई भी input देते हो processing होने के लिए जो भी data CPU को प्रोसेस करना है उसे कोई ना कोई memory location चाहिए तो जब मैंने आप लोगों को एक पूरा computer system का मैंने आप लोगों को functioning बताया था उसमें मैंने CPU में आपको major points बतायते है CPU के कौन-कौन से थे ALU, CU जो major components of CPU थे उसके पाद था storage medium जिसमें memory unit था अब वही memory unit जो है CPU का हम लोगोंने पढ़ना है वो कैसे काम करता है उस memory unit में कौन-कौन से parts आते हैं, कौन-कौन से types आते हैं तो वही क्या है हमारा memory unit actual में ठीक है अब memory unit की मैं बात करूँ या computer memory की बात करूँ तो ये divide होती है various type में as per their functioning कुछ storage devices जो है वो directly एक computer system से नहीं मैं कह सकते हूँ directly CPU से access होता है उनका CPU से directly connected होते है उन्हें हम लोग कहते है primary storage devices जिसे हम main memory भी कहते हैं ठीक है कुछ devices या कुछ memories ऐसी होती है जो CPU से directly attached नहीं होती वो directly CPU का data access नहीं कर सकती उन्हें हम लोग क्या कहते है secondary storage devices अब ये actual में क्या है इनकी types क्या हम लोग अभी पढ़ेंगे start करने से पहले types आप लोगों को memory measurement के बारे में एक चोटा सा quick review देना है अब देखो जो भी computer system में memory storage है वो किस capacity वो actually capacity क्या है किस measurement के हिसाब से various storage जो एक computer system में होती है वो हम लोग पढ़ने वाले हैं तो पढ़ लेते हैं एक बार memory और any storage device capacity is expressed as quantity of bytes and bits जो भी आप storage एक computer system में करते हो उसको particular quantity के way में particular quantity में express किया जाता और वो quantity क्या है bits and bytes में computer की memory को express किया जाता है आप लोग daily life में भी अपनी terms यूज करते हो इतना MB data, इतना GB data तो data actual में क्या है वो data storage है, कि उस storage उस data की capacity क्या है चाहिए guys, अब कुछ important terms जो हमें question में पूछी जा सकती है कि capacity actual में है क्या चाहिए, ऐसा question आ सकते है आपको definition दिया हो और पोला हो कि इसमें से ये definition किस को belong करते है तो वो belong करेगी computer capacity को जैसे the total amount of information that a storage device can hold, जितना amount of information amount यानि degree, quantity of information जो एक computer device store कर सकता है, उसी को हम computer की capacity कहेंगे, है ना अब वो capacity की जो है किस किस terms में हम लोग express करते हैं तो ये कुछ important points में लिख के रखे हैं screenshot ले लो और pen down कर लो जैसे आप वोगों को convenient लगे 4 bits is equal to 1 nipple, ठेक है question कैसे आ सकता है 4 bits is equal to, आपको options में क्या दिया होगा जिसे 8 bits, byte, 1 nipple इस तरीके के terms दिया होगे तो आपको पता होना चाहिए कि ये particular capacity किसके equivalent है ठेक है, 8 bits किसके equal होती है 1, byte के equal होती है अब 1 kb हम लोग generally use करते है 1 kb की speed है, 2 kb की speed है तो वो 1 kb किसके equal है वो किसके equal है 1024 bytes के equal उसके बाद मैं बात करूँ MB की, kb क्या है actual में kilobyte, ठेक है इसका full form है kilobyte उसके बाद MB आप लोग use करते हो megabyte, क्या full form MB का megabyte, 1 megabyte किसके equal होता है 1024 kilobyte के equal होता है ठेक है, उसके बाद आप लोग GB use करते हो GB क्या है, gigabyte अब 1 gigabyte किसके equal होता है 1024 megabyte के equal उसके बाद आजाता है TB, TB is terabyte अब 1 terabyte किसके equal होगा 1024 GB के तो यह आप दोख देख सकते हो 1024, 1024, 1024 इस इस तरीके से यह increase कर रहा है Now there is one more important point 1 GB, question कहीं बार पूछा जाता है 1 GB, अगर हम लोग bytes की term में देखें तो कितना equivalent आता है तो 1 GB, अगर हम लोग bytes की term में देखें तो 1 billion, approximately 1 billion bytes के equal होता है और 1000 megabytes के equal होता है यह भी आप लोग note कर लेना ठीक है, इसके notes बना लो अगर आप लोगों को पूछ लिए जाए 1 MB is equal to how many bytes तो उस वक्त आप क्या answer दो के तो 1 MB is equal to 1 million bytes ठीक है, अगर मैं exact term के बाद करूँ तो 1 MB is equal to 1048576 bytes that is 10,48,576 bytes के equal है 1 MB, ठीक है तो इतनी छोड़ी-छोड़ी values हो है यह आपको याद होनी चाहिए यह equivalent values हो है एक्जाम में पूछ सकते हैं ठीक है, जाई होप यहाँ तक clear हो गया होगा अब हम वापिस आते हैं computer memory पर और हम पढ़ेंगे computer memory के various important types so students, जैसे कि आप लोग board पर एक chart देख सकते हो यह chart define करता है memory types को various memory types जोई computer system में use होती है define कर रहा है यह chart अब computer memory के बाद करूँ तो computer memory दो major types में categorize होती है number one is primary memory number two is secondary memory primary memory को हम लोग main memory भी कहते है या फिर इसे semiconductor memory भी कहा जाता है बात करूँ अगर मैं secondary memory की तो secondary memory को हम लोग auxiliary memory या फिर बाकिंग स्टोर भी कहते हैं अब बाकिंग स्टोर क्यों कहते हैं यह उस तरह की memory है जो backup प्रोवाइट करने के लिए help करती है ठीके कैसे use होती है हम लोग आगे discuss करेंगे इसके बारे में अब भी हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो है main memory ठीके अब primary memory अक्चुल में क्या है इसे primary memory इसी लिए बोला गया है क्योंकि इस memory को CPU का direct access होता है CPU का direct access अगर पूछा जाए किस memory को है तो वो है primary memory अगर बात की जाए secondary memory की तो CPU का indirect access जिस भी memory को होता है वो memory है secondary memory अब primary devices और मैंने कहा कि direct access of CPU ऐसा क्यूं कहा क्यूं की देखो जो भी process अभी एक CPU उपर चल रहा है computer system पे जो भी आप काम कर रहे हो जो भी data instruction आप ए computer system को दे रहे हो currently just भी जो भी काम आप एक computer पर कर रहे हो उस काम को वो सारी walking को कौन सी memory होल्ड करके रखती है वो memory होल्ड करके रखती है primary memory इसलिए इसे main memory भी कहा जाता है कभी एक्जाम में question पूछा जाए कि working memory of computer किसे कहा जाता है तो working memory of computer कहा जाता है primary memory को जैसे कि मैंने बताया जो भी currently आप एक काम computer system पर कर रहे हो वो सारे data वो set of instructions को कौन होल्ड करके रखता है एक CPU में primary memory होल्ड करके रखती है इसलिए इसे कहा जाता है working memory of a computer system और यह main memory है तो इस memory के बिना एक computer work नहीं कर सकता computer cannot run without primary memory इसलिए इसलिए इसे main memory कहा जाता है अब main memory की types की बात करो तो main memory divide होती है non-volatile cash memory and volatile memory में जो further divide होते हैं कुछ types में one by one हम लोग समझेंगे non-volatile memory क्या है cash memory क्या है volatile memory क्या है उसके बाद primary memory को cover करने के बाद हम लोग आएंगे secondary memory पर fine तो चलिए start so students अब हम लोग समझेंगे non-volatile memory सबसे पहले तो मैंने आप लोगों को दो types बताएं तीन types बताएं cash memory, volatile memory, non-volatile memory अब volatile memory का मतलब क्या है कि data या instructions को maintain करने के लिए जिस तरह की memory को power supply के जरूरत पढ़ती है वो है volatile memory अब non-volatile का मतलब क्या है no need of power supply यानि कि जिससे एक computer system में instructions डेटा को maintain करने के लिए power supply की जरूरत नहीं है वो ही है non-volatile memory अगर आप किसी भी अपने system पर work कर रहे हो एकदम से light चली जाते है तो अकसर आप लोग बेगते हो कि आपका data lost हो गया data जिस पर जितना भी आपने काम किया वो सारा का सारा काम गायब हो गया है light आने पर तो वो किस पर stored है वो stored है volatile memory पर लेकिन अगर आप non-volatile memory का कुछ भी काम कर रहे हो तो वो data कभी भी lost नहीं होता है वो as it is computer system में maintain रहता है अब इसमें आता है सबसे important read only memory read only memory that is Rome कभी भी पूछा जाए कि ROM का full form क्या है तो वो है read only memory अकसर question ऐसा भी पूछा जाता है कि Rome में O stands for what ठीक है पूरा abbreviation में ही पूछते किसी एक word का reference किसी एक letter का meaning आप लोगों को पूछ लेते हैं तो वो भी आपको पता होना जाए जस्टो कन्फूज स्टुडेंट को करने के लिए ऐसे questions पूछे जाते हैं तो रोम का full form है read only memory अब read only memory एक permanent type of memory है ठीक है permanent memory that stores instructions or data which can only be read or destroyed अब अब जो भी data एक computer system में कभी भी change नहीं कर सकते हो उसको कभी भी कुछ भी उसमें transition, transformation नहीं कर सकते हो तो वो actual में कौन सा data है वो है उस तरह के instructions जो कहां पर stored हुए है permanent memory में permanent क्यों बोला गया जैसे मैंने बताया कि power supply हो या ना हो ये एक computer system में as it is permanent ही रहता है इसी लिए इसे permanent memory भी बोला जाता है तो इस तरह के data जो एक permanent memory में stored है उस तरह के instructions को आप लोग या तो सिर्फ read कर सकते हो या तो उसे totally destroy कर सकते हो आप उस पर कुछ भी तरह का write या कुछ भी तरह का ओर changes नहीं कर सकते हो अब next point हम लोग पढ़ें तो next point में बोला गया है it is an internal storage a silicon chip on motherboard in a computer अब basically रोम क्या है एक silicon chip कुछ इस तरह का silicon chip है जो computer system के motherboard पर at the time of manufacturing ही install होता है आप इसे खुद से नहीं store करते हो या ऐसा कोई storage medium आप खुद से नहीं बनाते हो जब भी एक computer device manufacture होकर आता है यह chip silicon chip already आपके motherboard पर installed होता है ठीक है तो वही है इसलिए इसे हम internal storage भी कहते है it doesn't require electric current to maintain data instruction यह तो मैंने पहले ही बता दिया data instructions को store करने के लिए maintain करने के लिए से किसी भी तरह के power supply के जरूरत नहीं पड़ती है अब मैं बात करूँ ना ROM के कुछ features की तो जब भी आप एक computer system को on करते हो जब भी आप device को on करते हो तो वो device को on करने में किस तरह की memory use होती है वो memory है ROM read only memory किसमें help करती है helps in turning on a device अब एक question अगर मैं आप लोगों से पूछूँ कि जब भी आप एक device को turn on करते हो turn on करते हो आप एक device को on करते हो computer system हो या आपका mobile phone हो तो उस process को क्या बुला जाता है जी हाँ उस process को भी technical language में एक नाम दिया गया है और उस process को क्या पूला जाता है तो ये question भी important है जब भी computer system turn on होता है उस process को क्या बूला जाता है booting क्या बूला जाता है booting या कई बार इसे boot strap भी कहा जाता है तो booting या boot strap में किस तरह का memory help करता है read only memory help करता है students मैंने अभी आप लोगों को बताया कि एक silicon chip रोम जो है silicon chip की फॉर में motherboard पर manufacturing के टाइम पर ही installed होती है अब इस silicon chip में कुछ software कुछ special software manufacturing के टाइम पर ही install किये जाते हैं उसी time पर ही इस पर store किये जाते हैं तो कभी भी पूछा जाए कि रोम पर किस तरह के पहले से manufacturing के टाइम पर कौन तरह के software जो है वो install किये जाते तो उसे नाम दिया गया है आप लोगों ने आएगे यह नाम सुना भी होगा थीज आए तेशल टाइप ऑफ सॉफटवेयर्स जो एक silicon chip रोम पर और अल्रडी इंस्टॉल्ड होते हैं इंस्टॉल्ड पर्मनेंटली इंस्टॉल्ड होते हैं silicon chip में at the time of manufacturing आप लोगों ने अकसर देखा होगा अगर आप अपने computer system की बात करें आपने mobile device की बात करें तो कुछ तरह के software ऐसे होते हैं कि जब आप अपना device खरीबते हो उसी वक्त वो programs वो software उसमें already installed होते हैं ना तो आप उन्हें share कर सकते हो ना ही आप उनमें कोई change कर सकते हो right अब वो software's actual में क्या है वो software's and firmware's जैसे देखो मैं एक example देती हो अगर आपके computer system में कोई भी word file आपने बनाया है कोई भी music file है कोई भी song file है तो आप उस song file को share कर सकते हो एक device से दूसरे device में आप pen drive से share कर सक तो वो होगे shareable लेकिन कुछ software's ऐसे होते हैं जिनने आप अपने mobile से या computer से कभी भी transfer कभी भी share नहीं कर सकते हो क्यों नहीं कर सकते हो क्योंकि वो permanent software's है जो manufacturing के time पर ही मिले है वो आप लोगोंने खुद से उसमें नहीं download किया या install किया है वो already installed तो वो non transferable है जिसमें आप ल students read only memory और उन तरह के software's को हम लोग क्या कहते है और special software's को कहते है firmware अब मैंने आपको बताया कि ROM help करता है एक computer system को boot up करने में, booting में, device को on करने में, अब device को on करने में भी ROM पर, इस silicon chip पर कोई special software तो होगा, कोई special software इस पर feed होगा, तो जो software booting के लिए, ध्यान से सुनना, जो software booting के लिए use होता है, एक device को on करने के लिए use होता है, उस software को, उस तरह के firmware को हम लोग क्या कहते है, उस तरह के program को हम लोग कहते है, BIOS, a very important term, BIOS का full form क्या है, basic, input, output, unit, ठीक है guys, जितना भी अभी तक बताया है, यह सारा process बहुत important है, एक बार मैं फिर से, आप लोगों को revise करवा आदू हम लोगों ने रोम में क्या पड़ा, रोम एक non-volatile memory है, जो power supply को, जिसको power supply की जुरत नहीं पड़ती, अपना data या फिर जो भी instructions है, उनको maintain करने के लिए, है ना, क्यों नहीं जुरत पड़ती, क्योंकि ये एक silicon chip है, जो एक computer system पर already installed होती है, जब भी आपकोई device camera हो, उसमें इस तरह के chips को यूज किया जाता है, ठीक है, यहां तक समझ में आया, अब मैंने आपको बोला कि वो एक पहले से ही installed chip है, अब एक chip पर ही हम लोगों ने बताया था, एक silicon chip पर ही, वेरियस तरह के instructions हम लोग store करते हैं, जो programs एक computer पर होते हैं, वो एक silicon chip पर ही store होत कुछ programs stored होते हैं, जो वेरियस तरह के processes में help करते हैं, इस तरह के software को, इस तरह के programs को आप लोग कभी भी change नहीं कर सकते हो, you can only read them or destroy them, आप उनमें कभी भी transfer या उनमें कोई भी तरह का write या change नहीं कर सकते हो, अकसर अपने mobile phone में भी देखते हो, कुछ softwares ऐसे होते हैं, जिन को on करने के लिए, जब एक system device turn on होता है, किस तरह का memory यूज होता है, read only memory का यूज होता है, non-volatile memory का यूज होता है, और एक system को on करने में, कौन सा firmware, कौन सा software यूज होता है, वो software है BIOS, इसका full form है basic input output unit, यहां तक समझ में आ गया, यही important terms हैं, जो आपको ROM के बारे में पता हो होने जाए, यहां तक आपके doubts clear हो गए होंगे, ठीक है guys, अगर clear हो गए हैं, तो आगे बढ़ते हैं, so read only memory के three major types है, number one, P-ROM, number two, E-ROM, EP-ROM, number three, double E-P-ROM, ठीक है जी, P-ROM का full form, इनका full form पता होना important है, P-ROM का full form क्या है, programmable read only memory, अब programmable read only memory का मतलब क्या है, देको ROM का है read only memory, हम data को सिर्फ read कर सकते हैं, या destroy कर सकते हो, उसमें write या कुछ change नहीं कर सकते, लेकिन बात करें, programmable read only memory की, ये किस तरह की memory है, actually programmable read only memory में सिर्फ एक बार, एक बार आप program को change कर सकते हो, आप program को rewrite कर सकते हो, एक बार अगर आप लोगों ने कर लिया, can be changed only at once, ठीक है, स किस की तरह behave करेगी, रोम की तरह, ठीक है, read only memory की तरह, उस वक्त, उसके बाद आप उस data में कोई भी change या फिर rewrite नहीं कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद बात आती है, erasable programmable read only memory, ये है, EP Rome का full form, अब यहाँ पर आप लोग data को erase कर सकते हो, ठीक है, मैंने आपको बताया, रोम मे हम लोग program को change नहीं कर सकते, erase नहीं कर सकते, write नहीं कर सकते, लेकिन, erasable programmable memory में आप data को erase कर सकते हो, और rewrite कर सकते हो, लेकिन कब जब भी, to get the exposure to strong ultraviolet light, इसी लिए, erasable programmable read only memory को हम लोग, ultraviolet EP Rome भी कहते है, तो पूछा जाए कि EP Rome को और क्या बोला जाता है, तो उसे ultraviolet EP Rome भी कहा जाता है, क्योंकि data को erase and rewrite using ultraviolet trace ही किया जा सकता है, ठीक है, उसकी बाद आती है, electrically erasable programmable read only memory, double EP Rome, अब यहाँ पर भी data को erase किया जा सकता है, ठीक है, read only memory में तो हम लोग कोई change नहीं कर सकते, लेकिन, यहाँ पर data को erase किया जा सकता है, programs को rewrite किया जा सकता है, only using electric pulses, ठीक है, electrically, यहाँ पर मैं कहा सकती हूँ, electric pulses को use करके, हम लोग data में change कर सकते हैं, data को erase कर सकते हैं, rewrite कर सकते हैं, इसी लिए इस तरह की Rome को नाम दिया गया है, electrically erasable programmable read only memory, नाम से ही वैसे meaning समझ में आता है, ठी अब हम लोग पढ़ेंगे, volatile memory and cash memory, now the next type of computer memory, that is volatile memory, volatile memory के बारे में आप लोगों को पहले ही explain कर चुकी हूँ, volatile का मतलब है, अगर power supply खतम हो जाता है, power supply खतम होने के बाद, यह data को maintain करके नहीं रखती, maintain सिर्फ तब तक करके रखती है, जब तक power supply इस particular memory को provide हो रहा है, ठीक है अब इसमें आजाता है RAM, RAM is random access memory, it is a most commonly used memory, most commonly used type of memory which works with CPU to hold data instructions to be processed, जो भी data या instructions आप करंटली computer system पे वर्क कर रहे हो, उसको hold करने में किस तरहां की memory help करती है, RAM आपका help करता है, random access memory, random access memory, actual में एक read-write memory है, read-write memory, जो सिर्फ तब तक data hold करके रखती है, जब तक power supply मिल रहा है, ठीक है, तो पूछा जाए, read-write memory कौन सा है, तो वो है random access memory, read करने के लिए सिर्फ memory कौन सा है, वो है ROM, ठीक है, read-only memory, अब कुछ और points पह लेते हैं, it is the first place where data is placed after being input and processed information is placed in it to be returned to the output devices, चले, मैं simplify कर जती को आपके लिए, basically कहने का मतलब क्या है, जब भी आप एक computer system को input देते हो, ठीक है, अब input ने process भी होना है, process होने से पहले input जहां पर store होती है, वो memory कौन सी है, random access memory, ठीक है, अब जो भी information आपने, जो भी data आप लोगो ने computer system को input किया, input होने से पहले तो यहां store हुआ, उसके ब जाता है, वो भी कौन सा है, random access memory, यानि कि processing से पहले, और processing के बाद पर जो भी data आपने दिया है, और information आपको लेना है, वो कहां पर store होगा, random access memory पर store होगा, समझ में आ गया, उसके बाद next point देखे, तो लिखा गया है, temporary memory, जहां तक हमने read-only memory पढ़ा था, वो permanent memory था, किसकी व allow data to be read and written quickly to run applications, यह थोड़ा सा fast है, जो भी data read-write होता है, उसको quickly working प्रोवाइट करता है, जात्या कि जो भी processing है, जो भी CPU के applications है, वो जल्दी रान कर सके, अब यह divide होता है, दो major types में, that is DRAM and SRAM, is dynamic RAM and SRAM is static RAM, ठीक है guys, अब DRAM की बात करूँ, तो D is for dynamic, dynamic का मतलब change होते रहने वाला, है ना, तो dynamic RAM ऐसा RAM है, जो बार-बार किसी भी content, जो भी work आप computer system पर कर रहे हो, उस content को hold करने के लिए बार-बार refreshing मांगता है, बहुत ही short span of time में contents को lose भी कर देता है, ठीक है, इसलिए, जादा कुछ efficient नहीं है, लेकिन अगर मैं बात करूँ, SRAM की, that is static RAM, यह तब तक contents को hold करके रखेगा, जब तक आप एक system पर work कर रहे हो, ठीक है, जब तक system पर work कर रहे हो, तब तक यह आपके contents को, आपके data को hold कर कर रखेगा, अगर पूछा जाए DRAM या SRAM में से more efficient क perform कर रहे है, इसलिए, तो यह है types, अब RAM की बात करूँ, तो RAM का एक negative point क्या है, drawback क्या है, कि यह power supply के साथ ही हमारा content hold करके रखता है, otherwise lose कर देता है, तो इसलिए, आप लोगों ने देखा होगा, अक्सर आप अपने computer system के साथ, UPS का use करते हो, UPS का use क्यों करते हो, just to provide to the backup to the working data backup to the data, जिस पर आप काम कर रहे हो, power cut होने के बाद भी कुछ समय तक वो device को on रखता है, जिससे आप अपना जो भी current working कर रहे हो, इस डेटा को save कर सकते हो, और उसको loss होने से बचा सकते हो, इसलिए हम लोग UPS का use करते हैं का, इस अगर पूछा चाए, UPS का full form क्या, तो UPS का full form है, un-interruptible, interruptible, power system, ठीक है जी, तो यह है RAM, अब हम पढ़ेंगे third type of primary memory, that is cash memory, now the next type is cash memory, अब cash memory, अब cash memory अच्छल में एक temporary type of memory है, जहां पर उस तरह का data store किया जाता है, जिसको हम लोग frequently access करते हैं, जब भी एक system में कुछ ऐसा data है, जिसे हम बार-बार access कर रहे हैं, तो उस तरहां का data जो है, वो कहां पर store किया जाता है, cash memory में store किया जाता है, let's read the definition of temporary storage area where frequently access data is stored, जैसे कि मैंने बताया, data stored in cash memory can be used in future by accessing the cash copy rather than recomputing the original data, देखो, अभी computer में CPU को कुछ भी data read या write करने की ज़रूरत है, तो rather than computing, recompute करना, main memory में जाकर उस data को process करना, recompute करना, CPU directly check करता है cash memory में उस data की copy को, ठीक है, अगर उसको वहां से उस data की copy मिल जाती है, तो ये उसकी working और ज्यादा efficient बनाती है, time भी save करती है, उसे वापिस से main memory में recompute करने की जरूरत नहीं परती, तो इसलिए use किया जाता है cash memory को, actually हम कै भी सकते हैं कि ये main memory और CPU के बीच का एक medium है, जहां पर जो भी data है in future हमें access करना, उसकी copies रखी जाती है, तो CPU बार-बार कोई भी data जो हमें access करना, main memory में जाके उसको read-write करे, बेटर रहता है, वो सबसे पहले कहां check करता है cash memory में, अगर उसको वहां उसकी copy मिल जाती है तो वही से वो data को read-write करके processing start कर देता है, ठीक है guys, तो यही है cash memory, हम लहां पर भी बढ़ सकते हैं, CPU and hardware frequently used cash memory, क्यों use करते हैं, data को in a faster way access करने के लिए, ठीक है guys, तो यह है cash memory और इसी के साथ खतम होता है, first part, that's it, first type, primary storage या primary memory हम लोग कह सकते हैं, next video में हम लोग पढ़ेंग secondary storage devices कहां use होते हैं, कैसे use होते हैं, इस वीडियो से related कोई भी doubt होगा, comment section में जरूर बताओ, I will answer all your comments, ठीक है guys, और अगर आप में से कोई भी चानल पर नया है, तो चानल को subscribe करना, मत भूलना, bell icon को press करो, दाकि आने वाले वीडियो के updates आपको मिलते रहें, ठीक है guys, तो पढ मत भी ध्रोब लना, भूलना, भूलना, भेएं पेजाटाँ भी चानल पर नया हो